Dunki box office collection day 13। Shahrukh Khan की फिल्म दुनिया भर में 400 करोड़ रुपए से गुजरती है, सभी चेन्नई एक्सप्रेस से आगे निकलने के लिए तैयार हैं। Dunki box office collection दिन 13, शाहरुख खान राजकुमार हिरानी की फिल्म संजू के रिकॉर्ड से पीछे रह जाएगी, लेकिन फिर भी यह अपने प्रदर्शन के अंत तक चेन्नई एक्सप्रेस से आगे निकल सकती है। सुपरस्टार शाहरुख खान की नई कॉमेडी ड्रामा डोंकी के कलेक्शन में मंगलवार को छुट्टियों के मौसम के बाद सबसे बड़ी गिरावट देखी गई। इंडस्ट्री ट्रैकर सैकनिल्क के अनुसार निर्देशक राजकुमार हिरानी की फिल्म ने 3.85 करोड़ रुपए की कमाई की, यह अब तक की एक दिन की सबसे कम कमाई है। क्रिसमस और नए साल की छुट्टियों के बाद कलेक्शन में गिरावट की आशंका थी। डोंकी की 13 दिनों की भारत में कुल कमाई अब 200.62 करोड़ रुपये है, जबकि दुनिया भर में इसका कलेक्शन 410 करोड़ रुपये से कम है। ये फिल्म जल्द ही शाहरुख की चेन्नई एक्सप्रेस के लाइफटाइम ग्लोबल कलेक्शन को पीछे छोड़ देगी, जिसने 423 करोड़ रुपये कमाए थे। फिल्म ने पहले ही रईस और हैप्पी न्यू ईयर के लाइफटाइम कलेक्शन को पीछे छोड़ दिया है। हालांकि यह अंततः पिछले साल वैश्विक स्तर पर जवान और पठान की कमाई के आधे से भी कम के साथ अपना प्रदर्शन समाप्त करेगी। डोंकी का कलेक्शन हिरानी की आखिरी फिल्म संजू से भी कम रहेगा। रणबीर कपूर स्टारर ने अपना घरेलू प्रदर्शन 342 करोड़ रुपए के साथ समाप्त किया था, जबकि दुनिया भर में इसकी कुल कमाई 586 करोड़ रुपए थी। हालांकि डोंकी महामारी के बाद के युग की सबसे अधिक कमाई करने वाली कॉमेडी ड्रामा बनकर उभरेगी, एक ऐसा समय जब बड़े कलाकार बॉक्स ऑफिस पर हावी हो रहे हैं। सेकनिलक ने बताया कि डोंकी ने 1 करोड़ दर्शकों को पार कर लिया है। यह उपलब्धि हासिल करने वाली पठान और जवान के बाद लगातार तीसरी शाहरुख खान की फिल्म बन गई है। तीनों फिल्मों की संयुक्त फुटफॉल 8 करोड़ से अधिक है। वैश्विक संग्रह के संदर्भ में शाहरुख ने तीन फिल्मों के साथ 2598 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई के साथ बॉक्स ऑफिस पर एक स्वप्निल वापसी की थी। डोंकी का प्रदर्शन समाप्त होने के बाद दुनिया भर में अंतिम आंकड़ा स्पष्ट हो जाएगा। डोंकी ने रात्रि शो के लिए अपनी सर्वश्रेष्ठ अधिभोग 16% दर्ज की। 25 जनवरी को ऋतिक रोशन दीपिका पादुकोण की फाइटर तक कोई भी फिल्म रिलीज नहीं होने के कारण डोंकी को प्रभास की एक्शन फिल्म सालार के साथ बॉक्स ऑफिस पर मुफ्त प्रदर्शन मिलेगा, जो 22 दिसंबर को रिलीज हुई थी और दुनिया भर में 627 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई कर चुकी है।